हेलो श्टुडेट्स आप सभी का ओंलाइन क्लासी में स्वागत है आज आप पढ़ने वाले लेविंद्ध क्लास का चैप्टर नंबर सेकंड चैप्टर नंबर सेकंड पर्मानु सरच्छनौ पर्मानु सरच्छनौ इसके बारे में आप अध्यन करेंगे आज का स्टार्टिंग वीडियो है पर्मानु सरच्छनौ आपको पता है एटम तक्तो का सुक्ष्टम करने हैं सबसे पहले डालिटन साब ने बतलाया था उसी पर आधारत कुछ बाते आज हम लोग यहां पर करें परके जैसे जैसे मैं हैडिंग डालता जाएं व्यसे आप लिखते भी जाना ओर साथ साथ याद भी करते जाना क्योंकि इंप्टरेंट है तो इसमें जो आज पढ़ाने वाले हैं वह परहते हैं आधनिक अव्धार लात फिसी अप्रमानु की अर्हिर किया है परमानु की भी आधुनिक अभधार्ण इस में क्या है कि परमानु का जो आधुनिक मॉडिल है वह तरंग यान्त्थ की अधान्त पर आधारित किस पर आधारित दर्व सिद्धांत पर आधारित हैं पॉइंट्स बना-बना करके लिखता जाओ जिससे कि आपको याद करते वनें कि तो पर आधुनिक मोडल या आधुनिक अभधार्णा अधर अभधार्णा तरंग या अंत्र की सिद्धान्त पर आधारित है पर आधारित है अभधे तरंगें उनकी मेंटेरिज विजुआ ही उन पर आधारित है यह बात आगे टिटेल में आएगा दूसरह को पता भी पहले को ना इतल यद लेकिन परफिशेश में कर्षतिति है इसको बीवाजित कर्सकते हो तो विशेश परिष्थितियों में अब इसका मतलब क्या हो गया कि परवाणु तीन मूलकणों से मिलकर के बना है वो तीन मूलकण है इलेक्ट्रोन प्रूट्रोन और नीट्रोन तो अब जो डाल्टन साथ थे उनने कहाता कि दखो अविवाज है लेकिन बैज्ञान को ने क्य कहा दिया बोले साथ यह विवाज है विशेश परिष्थितियों में हम इसको विवाजित कर सकते हैं तो तीस दूसरा पॉइंट याद कर लिना डाल्टन के अनुसार के परमानू के अभी भाज है के अनुसार के अनुसार है अर्थाथ इसको विवाजित नहीं कर सकती यह इन्हों ने कहा था लेकिन कि वैग्यान को ने कि सिद्धिकिया कि सिद्धिकिया क्या सिद्धिकिया कि यह इलेक्ट्रों प्रोट्रों और न्यूट्रों से मिल करके बना होता है किया कि परमानु एलेक्ट्रोन कॉमा प्रोट्रोन कॉमा नीट्रोन से मिलकर बना कि होता है दूसरा पॉइंट हो गया इसका मतलब क्या हो गया डाल्टर साब ने जो कहा था यह बात यहां पर क्लिया हो अब तीसरा पॉइंट एक और आएगा वह आएगा रदर फोर्ड का रदर फोर्ड ने अपने एक परमानु मॉडल प्रस्तुत किया था तो हम लोग कह सकत कि ने परमानु सरच्णा का मॉडल प्रस्तुत किया था रदर फोर्ड ने आएगा कि ऑपरमानू कि सरच्णा का कि मोडल कि यह कि पर सथीट किया यह इसमें पढ़ने को मिलेगा आगे अभी छोटी आपने पढ़ा हुआ है गेमेटर फोर्ड में परवाण उस्रेशना की मझारवी को यौको अब किया लेकिन तो यह है आम मॉडिल कर परमाणू कि इस पैक्टमों की व्याख्या नहीं कर सका मैं छोटे चोटे पॉइंट लिख रहा हूं जिससे कि आपको लिखने में दिक्कत नहीं रदर फोर्ड ने परमाणू सरचना का मॉडल प्रस्तुत किया लेकिन यह मॉडल परमाणू स्प्रेक्ट्रमों की व्याख्या को नहीं कर सका इसके बाद में संसोधन कर दिया इसे सब्सक्राम कर बाद में गया जाएंगे बौर और बोर ने क्या किया जैसे जैसня संसोधन होता गया रद बोर ने रदर फोर्ड के परमाणू मॉडल को संसोदित किया अब क्या संसोदित किया किस पर आधारित था ये ये क्वांटम से दान पार आधारित था तो ये विक्रण के संसोदित किया जो विक्रण के में लिख देता हूं जिससे याद रहे जाए विक्रण के क्वांटम के सिध्धान्त पर पर आधारित था अब एक पॉइंट और में लिख देता हूं क्या लिख देता हूं आधुलिक परमाणू सिध्धान्त आधुलिक परमाणू सिध्धान्त द्वारा द्रविकी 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 द्वैत प्रकरती द्वैत का मतला दोल नेचर दोहरा नेचर कणी और तरंगी द्वैत प्रकरती अभी मैं समझाओंगा इसको मैं लिख देता हूं जरा फिर समझाता हूं तरंगी तथा ए निश्चित्ता के सिध्धान्त को प्रस्तुत किया अब आप एक बार एक लाइन में फिर से समझे एक चीश के लिए रोगई परमानों की आधने का अभधारना के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं तो इसमें क्या था सबसे पहले यह सिध्धान तो ना यह वाले सिध्धान यह किस पर आधारी थे तरंग यान तरगी पर आधारी थे तो वेव की जो मेकैनिस्म नहीं है जितनी भी तरंग प्रोटन एंडी नीट्रोन उदाशीन होता है प्रोटोन धनात्मक होता है एलेक्टोन निगेटिव होता है रधर फोर्ड ने इस सिद्धान्त को लिया और एक अपना एक मॉडल पृस्तुत किया जिसे हम आधरिक कह सकते हैं लेकिन वो शिद्धान्त भी जो था जो रधर फो आप देखेंगे इस चैप्टर में अलग-अलग सिद्धान तो अलग-अलग तरीके किस तरीके सिद्ध करते हैं अब देख लिए रदर फोर्ड के बाद में आगे बोर बोर ने रदर फोर्ड के परमाणू मॉडल को एक संसोधन किया उसमें और संसोधित रूप दिया लेकिन जो विक्रण के कौंटर सिद्धान पर आधारित है ये इसको आधुनिकता के रूप में मान लिया गया अब इन्हों ने क्या कहा पाँचमा पॉइंट आधुनिक परमाणू सिद्धान द्वारा द्रव्य कहते हैं पदार्थ को द्रव्य किसको कहते हैं पदार्थ को पदार प्रकरती और तरंगी ए निश्चित्ता किया गया ए निश्चित्ता के सिध्धान्त को प्रश्वित करता है ए निश्चित्ता का मतलब होता है कि किसी समय कोई भी कण की इस्थिती एवं संवेक का निर्धारण संवेक का निर्धारण एक समय नहीं हो सकता यह नियम है जो आग यह स्थिति पोजीशन एब उसके संवियक का निरधारण नहीं करता है तो इसी सिद्धान्त के आधार पर यह आध्रिक परमानों से धानत दिया लिए नेक्स्ट बात हम लोग ले लेते हैं, यहाँ पर ये टॉपिक, फर्स्ट टॉपिक समाथ होता है, सेकंड टॉपिक का एक छोटा सा रूप में लेता हूँ, इलेक्ट्रोन की खोश, देखे फेराडे नाम के एक बैज्ञानिक थे, उन्होंने एक नलिका बनाई, जिसका नाम सा विद्धुत विशर्जन नलका, इलेक्ट्रोन की खोश, खोश, यह हैडी डाल दिएगा, इंपोर्टेंट भी है, क्या हुआ, फेराडे, उन्नीसी सताब्दी के आसपास की बात है, देखें, तम्टीशन में जब आप करोगे, तो वहां सन्थ आपको अलग याद रखें रखना पड़ेगा, जो कैठोड करणों की खोज हुई, उन सब के बारे में अलग अलग सान याद रखना पड़ेगा, लेकिन जनरल जब हम लोग टॉपिक पढ़ते हैं, तो आप लोग उनिश्वी सताब्दी लिख सकते हो, वाकि नहीं लिख सकते हो, उनिश्वी मेरे सब्दों पर जाईएगा, विद्धुत किसने, फेराडे, माइकल फेराडे, लेकिन सौर्ट में हम लोग फेराडे कहते हैं, विद्धुत विशरजन नली ले, अब इस विद्धुत विशरजन नली में एक का नाम तो रख दिया, एक सिरे का निगेटिव, और एक सिरे को पॉज्टिव कर दिया, अब आप यहां पर देखे, इस नली में वैसे तो यहां पर मैं कंप्लीट नहीं बना रहा हूं, यहां से निर्वात करने की कोशिश की गए, तो यहां पर का निम्न दाव, जब प्रेशर से निकाल लेंगे, वैक्यूम कर देंगे, तो प्रेशर क कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो कम दाव उपार, सब द्याद रखना, विद्धूत विशर्जन नली है, कम दाव है, उच्च विववव है, उच्च विवव है, इस पर विद्धूत धारा प्रवाहिद करते हैं, नली का नाम क्या है, विद्धूत विशर्जन नली, यह लिजिए, यह कर दिया, विद्धूत विववव पर, जब हम विद्धूत धारा प्रवाहिद करते हैं, तो कुछ किरने, रिण सिरे से धन सिरे की और देखिए पोजिटिफ से रख कुछ किरण है रिण सिरे से धन सिरे की और घमन करती है अब घमन करती है इनी को कह दिया गया कैथोर्ड किरण है क्या कह दिया गया रिण किरण है इन किरणों को क्या का गया रिण किरण है जिने कैफोर्ट के नाम से जानते हैं दूसरा पॉइंट क्या है जब इस विद्धूत विशर्जनली छोटा सा बना लेते हैं नीचे का पॉइंट नहीं बना रहे हैं यह पॉज्टिव हैं यह पॉज्टिव हैं और यह निगेटिव अब क्या किया इस विद्धूत विशर्जनली में जब आपने विद्धुध धारा प्रवाहित की क्रिने निकल नहीं उस टाइम आपने क्या किया यहां पर चुम्ब की छेतर रख दिया बच्चों की छेतर यह पॉज्टिव और यह निगेटिव यह धन सिरा मैं हिंदी में ल अब आप गौर से देखें निगेटिव से पॉज्टिव की ओ कुछ किरने निकल रही थी लेकिन क्या हुआ यह कि यह धनात्मक चुम्ब की छेतर की और बच्चों यहां यह मत्सोच लेना कि तीन इकरने निकल लेंगें बहुत करने हैं यह सिर्फ चित्र इस पश्ट दिखलाए देशले तीन चार ले लेते हैं को जगर छोटी होती है तो यहां पर धनस रेकियों मुड़ जाती है एक चीज हो गई धनस रेकियों मुड़ गई इसका मतलब कैसी है यह किरना है इसी लिए इसको टैथोड करने खा गया एक और प्रैक्टिकल हुआ क्या प्रैक्टिकल हुआ कि यह निगेटिव से रहा और यह कुंदिशनी क्या किया जब अब यह यह चुनकी छयत्री नहीं रखायेज़ क्या किया zastनुक यहां पर झेपड़ी प"-या लेगिया अभी बतलाता हूं च्युक्री पइए कि नाम है है यह च्थे प्ड़ी पक्याश्य यालिया लेका है छेपिड़ी छेपनी भी कह देते हैं, कुछ लोग छेपनी भी कह देते हैं, छेपड़ी, पईया, पैडल भी, पैडल भी, हलका पईया, हलकी चक्री, तो इतने मैंने नाम आपको उतला दिया, तो ये दो नाम आप याद रखना, पैडल, ऐसे लिख लेना हिंदी में, पैडल, वील, ठीक है बच्चो, तो पैडल वील ले लिया, बिल्कुल हलका, बहुत हलका होता है, जैसे ही ये क्रिने गई, किदर से जा रही, निगेटिव सिरे से, पॉज्टिव सिरे की और, अब ये क्रिने यहाँ टकराई, टकराने से क्या हो गया, इसका मूवमेंट हो गया, अब ये मूवमेंट हो गया, अपने धुरी सिरे पर भूमने लगा, भूमने लगा, इससे क्या सिद्ध हुआ, कि ये जो तरंगे निकल नहीं थी, ना, क्रिने निकल नहीं थी, ये कैसी हो गई, कणी, अभी अपनी बात आई थी ना, द्वैत प्रिकरती, द्वैत प्रिकरती यही थी, कि कणी और तरंगी, तो तरंगे के रूप में था, लेकिन जैसी छेपडी पईया रखा, किसी भी चीज़ पर, माली जै कोई एक पैन रखा हुआ है, हम दूर से बॉल मारते हैं, तो ये पैन क्या होगा, गिर जाएगा, तो गिर जाएगा, इसका मतलब क्या हो गया, कि बॉ भूम जाता है, और थात कण से बना होता है, इसी को हम लोग इलेक्टोन कर देते हैं, चलिए मैं यहाँ पर कुछ लिख देता हूँ, दो चार लाइन लिख देता हूँ, सबसे पहले पॉइंट, देखिए क्या लिखेंगे आप, फैराडेन है, 19 वी सताबदी में, विद्धुद विशर्जन लली, मैं हिंट्स दे रहा हूँ, फिर इसको और डिटेल आप कर लेना, विशर्जन लली, मैं निम्निदाव, वे उच्ची विभाव पर, विद्धारा, प्रवाहित की, प्रवाहित की, जिससे, रिण सिरे से, धन सिरे की ओर, धन सिरे की ओर, कुछ किर्णे, गमन, करती हुई, दिखलाई, देती है, यह किलियर हो गया, दिखलाई देती है, एक पॉइंट किलियर हो गया, इसको मैं साब करता हूँ, जगे बना रहा हूँ, जिससे की और बात में लिख सको, एक पॉइंट हो गया, इसके बाद दूसरा पॉइंट क्या लिखेंगे, पहला पॉइंट, इस विद्धूत विसर्जन नली, विसर्जन नली को, पॉइंट की छेत्र कर देते हैं, अब चुमब की छेत्र कौन सा, बच्चों याद रखना है याप पॉश्टिवेंड निगेटिव धनसरा और, रिड़ से ला, आपने देखा ने, चुमब में धनसरा होता है, निगेटिव से लाउता है, अब्लीक निगेटिव, मैं रखते हैं, अब इसका मतलब क्या हो गया है, यादि चुमब की छेत्र लगाते हैं, आप रखते हैं कि जगए पर क्या लगा सकते हो, इस विद्दुद विसरजनरी के चारों तरफ एक चुमब की छेत्र लगाते हैं, जिससे, रिण सिरे से, निकलने वाली, क्रिणे, धन, चुमब की छेत्र की और, चुमब की छेत्र की और, मुर जाती हैं, अब देख लिजे, गौर से, देखो, गौर से, मुर गई, किदर, पॉज्टिव किदर, धन सिरे की तरफ, धन सिरा ये, मुर जाती है, जिससे सिद्ध होता है, होता है, कि, ये रिण करने, अब इदी को हम लोगों ने रिण करने कह दिया गया, अब अगली बात आती है, इसमें, इस विद्धूत विशर्जन नली में, हमने छेपड़ी पहिया रखा, तो ये दो पॉइंट हो गए आपके, अब तीसरा पॉइंट, अब इस विद्धूत विशर्जन नली में, एक हल्का पहिया, एक हिंदी और लिख दी मैंने हल्का पहिया, छेपड़ी वील, छेपड़ी पहिया, पैडल वील, ऐसे बहुत से नाम है, को रखा, जो, विद्धुधारा, प्रवाहित, करने पर, उत्पन हुई, कि रिण करनों के टक्राने से टक्राने से चक्रान, चक्रान का मतलत हो तो घूमना, गूमने लगता है, चक्रान, गूमना कहते हैं इसको, करने लगता है, जिससे सिद्ध होता है, कि ये रिण करने, ये रिण करने, रिण करनों से, मिलकर बनी है, जिन्हें, जे जे थॉम्शन ने, इलेक्टरोन कहां, जिन्हें, जिन्हें, ये मॉडल था, आप लोग याद कर लेना, एलेक्टरोनों का नाम करने, जे जे थॉम्शन ने दिया तब इसे रिण करका आ गया, तो ये इंपोर्टेंट टॉपिक थे, बहुत ही इंपोर्टेंट है, आप लोग याद करते रहना, अभी स्टार्टिंग है, 11th क्लास है, अभी से जब ये इसी को फांडेशन का चला है, बहुत ही मेहनत करने की आफशक्ता है, थेंक यू बेरी मार्ट, क्knowिशिग निती स्टार्ट emजनुन है,